एक बोल में हम वेज मेयोनीज डालेंगे जो कि सिंपल है उसी में हम तंदूरी मेयोनीज डालेंगे मेयोनीज में मैं अर्बन प्लैटर का काइन पेपर पाउडर डाल रही हूँ जो कि थोड़ा सा तीखा और थोड़ा सा स्वीट होता है काली मिर्च का पाउडर लाल मिर्च क powder जो कि तिखापन देगा, एक कसा हुआ गाजर डाल देंगे और एक बारीक कटा हुआ शिम्ला मिर्च डाल देंगे, इन्हे हम mix कर लेते हैं, इन सभी को अच्छी तरह से mayonnaise मैं mix कर लेते हैं और taste कर लेते हैं, अगर नमक की ज़रुत होगी, तो ही हम नमक डालेंगे, वरना नहीं डालेंगे, बहुत ही हलका सा नमक डालेंगे, मियोनियस के बैटर को हमने इस तरह से ब्रेट पे लगा दिया है, और एक एक ब्रेट से हम इस तरह से डग देंगे, एक पैन को मैंने गरम किया है, उस पर मक्खन को ब्रेडों को रखकर सेख लेंगे दोनों साइड और हम दोनों साइड अच्छी तरह से मखण जरूर लगा देंगे तो ही ब्रेड्ट सैंड्विच में हमारे टेस्ट आएगा तूसरी साइट सैंडविच करकर मैंने एक प्लेट रख दिया है और उसके उपर कोई भी वजन समान रख दे जिससे कि जो हमारी मयोनीज में सबजियां है वो अच्छी तरह से पक जाए तंदूरी तंदूरी मयोनीज सैंडविच रेटी हो चुका है ये देखिए एक खोल कर दिखाती हूँ मैं ये देखिए बहुत ही टेस्टी बना है और अंदर से पुरी सबजी पक चुकी है तो ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक का बटन जरू दबा दीचेगा थांक्यू